हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ एकदम हेल्दी रेसिपी और बहुत ही इजी तरीके से इसको हम बना के तैयार कर सकते हैं। चलिए मैं आपको बताती हूँ इसको मैंने कैसे बनाया है। राधे कृष्णा फ्रेंड्स, kirti goel rasoi में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। यहाँ पे मैंने ली है मूंग दाल। फ्रेंड्स, ये आधा कप मूंग दाल है जिसको मैंने रात को भिगो दिया था लगभग चार से पाँच घंटे के लिए। तो आप देख सकते हैं इस कप से मेजर किया हुआ है। आधा कप हमें मूंग दाल लेनी है और भीग कर इस तरीके से हो जाएगी। आप देख सकते हैं कितनी बढ़िया एकदम सॉफ्ट बनके तैयार हुई है ये भीग कर। तो यहाँ पे दाल हमारी रेडी हो गई है भीगी हुई। तो अब हम क्या करेंगे फ्रेंड्स, लेंगे यहाँ पे पालक। पालक इस तरीके से आप जानते हैं मार्केट में आती है, तो इसकी जो डंडियाँ होती है उसको हमने निकाल देना है और इसको वॉश कर लेना है। बढ़िया तरीके से इसको हम साफ़ कर लेंगे, इसमें बिल्कुल भी मिट्टी नहीं रहनी चाहिए। तो अब फ्रेंड्स पालक भी हमने तैयार कर लिया, वॉश करके इसकी डंडियाँ निकाल दी हैं और बहुत ही बढ़िया एकदम साफ़ करके तैयार किया है इसको, बिल्कुल भी मिट्टी नहीं है। एक छोटा टुकड़ा हम अदरक का लेंगे, यहाँ पर पाँच हरी मिर्चियाँ लेंगे midium size की, बहुत बड़ी है बहुत छोटी नहीं है। तो यहाँ पर ये भी रेडी हो गया है फ्रेंड्स। अब हमें क्या करना है, एक मिक्सी जार में मूंग की दाल लेनी है जो हमने भिगो के रखी हुई थी, उसका पानी निकाल दिया था फ्रेंड्स। और पालक हम करेंगे मिक्सी जार में, यहाँ पर हम ऐड करेंगे पालक। तो आप देख सकते हैं पालक हमने ऐड कर दी है और पालक को इस तरीके से दबा दबा के हमको करना है। और छोटा टुकड़ा अदरक का जो हमने लिया था फ्रेंड्स और हरी मिर्ची ली थी उसको भी हम यहाँ पे ऐड कर देंगे और इसको हम ग्राइंड कर लेंगे थोड़े से पानी के साथ में। तो फ्रेंड्स हमने पालक, मूंग दाल, मिर्ची, अदरक रेडी कर ली है यहाँ पर मिक्सी जार में लेकर। अब हम यहाँ पर थोड़ा सा पानी ऐड करते हैं। तो आधा कप फ्रेंड्स पानी हमने ऐड किया है यहाँ पे, जिस कप से हमने दाल मेजर की हुई थी। तो इसको हम ग्राइंड कर लेंगे, इस तरीके से ग्राइंड होकर रेडी हो जाएगी। तो आप देख सकते हैं इस तरीके की हमें दाल चाहिए। चीले के बैटर से थोड़ा सा हमको सही रखना है, इसको बहुत पतला नहीं रखना है। यहाँ पर हम क्या करेंगे, एक बड़े बर्तन में तो हमने फ्रेंड्स यहाँ पे पतीला लिया हुआ है। पतीले को हमने गैस पर रखा है तीन ग्लास पानी के साथ हाई फ्लेम पर। आपके पास जो भी बर्तन अवेलेबल है इस तरीके का बड़ा, आप वो ले सकते हैं। एक चलनी लेंगे, उसको हम इसके ऊपर रख देंगे, फ्लेम को हाई रखेंगे हम। एक कॉटन का कपड़ा लेंगे जिसको गीला करके इस तरीके से निचोड़ कर उसका पानी निकाल देंगे। उसको लेंगे हम और इस तरीके से चलनी पर फैला देंगे। हाथों से इस तरीके से हम प्रेस करेंगे फ्रेंड्स, जैसे कि चलनी पर कपड़ा बढ़िया तरीके से सेट हो जाए। तो ये सेट हो गया है। अब फ्रेंड्स बिल्कुल रेडी है ये, हाई फ्लेम है और कपड़ा भी हमने रख दिया है। आप देख सकते हैं स्टीम निकल रही है चलनी के अंदर से। तो यहाँ पर हम स्पून की सहायता से इस तरीके से बैटर लेंगे और वन वन स्पून हम यहाँ पर कपड़े पर इस तरीके से इसको रखते जाएंगे। तो आप देख सकते हैं बहुत ही बढ़िया तरीके से, बहुत ही हेल्दी तरीके से बनके रेडी होगी। और फ्रेंड्स मूंग की दाल और पालक है तो बहुत ही बढ़िया प्रोटीन और आयरन का सोर्स है, बहुत ही बढ़िया टेस्टी रेसिपी बनेगी ये।
तो आप इस तरीके से स्पून की सहायता से कपड़े के ऊपर इसको सेट करते जाइए बराबर। और फ्लेम को बराबर हाई रखना है, हमें स्लो नहीं करना है, इसको स्टीम करना है फ्रेंड्स। आप देख रहे हैं, बहुत ही बढ़िया स्टीम बन के रेडी हो गई है। तो बड़ा प्यार से, बड़ा आराम से बन के रेडी हो जाती है और बहुत ही बढ़िया रेसिपी है फ्रेंड्स। पूरी तरीके से सेट हो गया है चलनी पर और स्टीम हो रहा है फ्रेंड्स। चार से पाँच मिनट के लिए हम इसको कवर कर देते हैं। और जब फ्रेंड्स चार से पाँच मिनट हो जाएँगे, उसके बाद हम इसको चेक करेंगे और बराबर हाई फ्लेम पर ही बनाएँगे, क्योंकि स्टीम हो रहा है तो बराबर इसको स्टीम मिलती रहेगी। तो अब हम इसको चेक करते हैं। आप इसको फॉग की मदद से चेक कर सकते हैं फ्रेंड्स। अगर आपका फॉग बिल्कुल क्लीन आता है तो ये बढ़िया तरीके से स्टीम होकर रेडी हो जाएगी। ये देखिए, फॉग बिल्कुल क्लीन है। तो ये तो फ्रेंड्स बिल्कुल रेडी हो गई है। इसको मैं यहाँ से हटा दूँगी और इसी कपड़े पे दूसरा राउंड भी रेडी करूँगी। तो इस तरीके से मैंने इसको निकाल दिया था और दूसरा राउंड भी इसी तरीके से रेडी कर रही हूँ। और इसके बाद मैं आपको दिखाऊँगी फ्रेंड्स इसको किस तरीके से मैंने कपड़े से छुटा दिया है। तो आप देख सकते हैं, जिस तरीके से हमने पहले बैटर को स्पून की सहायता से लिया था, उसी तरीके से अभी भी हम बैटर को स्पून की सहायता से ले रहे हैं और इसको वही पाँच से छः मिनट के लिए हम कवर कर देंगे और उसके बाद चेक करेंगे। तब तक हम फ्रेंड्स क्या करते हैं, यहाँ पे मसाला रेडी कर लेते हैं। दो प्याज लिए हैं फ्रेंड्स, यहाँ पे हमने मसाले के लिए इस तरीके से रफली कट कर लिए हैं। दो हरी मिर्चियाँ हैं midium size की, तीन टमाटर हैं जिनको हमने इस तरीके से रफ कट कर लिया है, सात से आठ लहसुन की कलियाँ। अब मसाले की तैयारी के लिए तो हमने सामान रेडी कर लिया है। जब तक हम चेक करते हैं इसको कि ये स्टीम होकर तैयार हुआ है नहीं। तो फ्रेंड्स फॉग बिल्कुल क्लीन आया है, आप देख सकते हैं बढ़िया तरीके से स्टीम हो गया है। गैस हम ऑफ कर देंगे और कपड़े को हम बाहर कर लेंगे। तो फ्रेंड्स कपड़ा भी हमने हटा दिया है यहाँ से और थोड़ा सा ठंडा हो जाने के बाद हम इसको छुटा कर रेडी करेंगे। तो यहाँ पे देख सकते हैं आप, कपड़े से हम इसको रिमूव कर देते हैं और बहुत ही सॉफ्ट तरीके से रिमूव हो जाता है, कोई दिक्कत नहीं आती है, बड़ा आराम से हो जाती है। और कुछ तो ऐसी हैं जो कपड़ा हमने चलनी से हटाया था तभी थोड़ा सा छूटने लगी थी। तो आप देख सकते हैं इस तरीके से बहुत ज़्यादा ठंडा करने की भी ज़रूरत नहीं पड़ी है, ये ऐसे ही बड़ा प्यार से कपड़े से छुटकर रेडी हो जाती है। आप देख सकते हैं इस तरीके से भी छुटा सकते हैं आप। ये देखिए बहुत ही बढ़िया तरीके से बनकर तैयार हो गई है। आप जो भी नाम इसको देना चाहते हैं वो दे सकते हैं फ्रेंड्स, क्योंकि ये बहुत ही बढ़िया रेसिपी है जो कि पालक और मूंग दाल से बनी है। तो आप देख सकते हैं कितने बढ़िया तरीके से रेडी हो गई है।
ये देखिए आप, बहुत ही बढ़िया, बिल्कुल भी कच्ची नहीं है, बहुत ही स्पॉन्जी है, बहुत ही बढ़िया बनकर रेडी हुई है। तो फ्रेंड्स, इसी तरीके से हमको इसको रेडी करना है स्टीम करके। अब हम इसको साइड में रख देते हैं, कढ़ाई लेते हैं, गैस ऑन करके कढ़ाई रखते हैं, उसमें देते हैं हम फोर tablespoon सरसों का तेल। फोर tablespoon देने का एक रीज़न है फ्रेंड्स, जब ये तेल गर्म हो जाएगा उसके बाद जो हमने स्टीम करके रेडी करी है इसको हम इसमें फ्राई करेंगे। आप चाहे तो ऐसे भी बना सकते हैं, बट फ्राई करके थोड़ा टेस्ट बहुत ही बढ़िया आ जाता है यहाँ पर। तो आप इस तरीके से इसको फ्राई कर लीजिए। बहुत ज़्यादा गोल्डन ब्राउन कलर नहीं करना है, बस थोड़ा सा इसका कलर चेंज होने तक हमको इसको फ्राई करना है। तो इसको अलटते पलटते हुए फ्रेंड्स इस तरीके से हम तैयार कर लेंगे और कलर इसका आप देख सकते हैं चेंज होने लगा है। बहुत ज़्यादा गोल्डन ब्राउन नहीं करना है, इसलिए हमने इसको इतना ही रखना है। और इसको हम फ्रेंड्स कढ़ाई से निकाल कर बाहर कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं कलर थोड़ा सा ही गुलाबी हुआ है, इतना ही हमें करना था। तो हम इसको कढ़ाई से निकाल लेते हैं बाहर। इस तरीके से जितना ऑयल है इसका निकाल देंगे हम। बहुत ही बढ़िया एकदम टेस्टी रेसिपी है, आप भी ट्राई कीजिए फ्रेंड्स। अब फ्रेंड्स यहाँ पर हम जीरा दाना ऐड करेंगे। हाफ tablespoon jeera दाना फ्रेंड्स हमने ऐड कर दिया है। अब हम यहाँ पे ऐड करेंगे डेढ़ tablespoon dhaniya powder, half tablespoon red chilli powder, one third tablespoon haldi powder. मसाले को हम तीन से चार सेकंड के लिए चला लेंगे इस तरीके से, भून के रेडी हो जाएगा। अब हमने जो रेडी किया हुआ है टमाटर, प्याज, लहसुन, हरी मिर्ची का पेस्ट, उसको हम यहाँ पर ऐड करते हैं। तो ये मसाला हम भून कर रेडी करेंगे। उससे पहले थोड़ा सा हम जार में लेंगे पानी, जिससे कि हमने जो पेस्ट तैयार करा था वो हम पूरी तरीके से उससे निकाल कर ऐड कर दें। तो यहाँ पर हमने मिक्सी जार में थोड़ा सा पानी लेके कढ़ाई में ऐड किया है। तो आप देख सकते हैं मसाला बढ़िया भुनकर रेडी हो गया है। इसी तरीके से हमें मसाला भुनकर रेडी करना है कि मसाले में तेल चमकना शुरू हो जाए। मसाला भुनकर पूरी तरीके से रेडी हो गया है। तो अब हम यहाँ पे फ्रेंड्स पानी ऐड करते हैं। पानी हमको टू ग्लास ऐड करना है, वन ग्लास हमने पहले ही ऐड कर दिया है और फ्लेम को हमने हाई रखना है। वन ग्लास अब हम और ऐड कर देते हैं यहाँ पर। टोटल टू ग्लास पानी ऐड करना है। तो इसको हाई फ्लेम पर इसी तरीके से हम पका कर रेडी करेंगे जब तक इसमें बढ़िया सा उबाल नहीं आ जाता। तो फ्रेंड्स तब तक हम क्या करते हैं, यहाँ पे नमक ऐड कर देते हैं। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड करिएगा। मैंने यहाँ पे वन tablespoon नमक ऐड किया है और बस उबाल आने का वेट करते हैं। अब हमें क्या करना है फ्रेंड्स, यहाँ पे ऐड करना है हमें वन पिंच गरम मसाला। बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है गरम मसाले से, और घर का गरम मसाला बना हुआ हो तो और अच्छा टेस्ट आता है। तो यहाँ पर मैं गरम मसाला भी ऐड कर दिया है।
आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, पानी में बढ़िया उबाल आना शुरू हो गया है। तो हाई फ्लेम पर अभी हमने इसको उबलने के लिए छोड़ दिया है और उसके बाद हम यहाँ पर ऐड करते हैं स्टीम्ड बरी जो हमने बना के रेडी की है। उसको मैंने नाम दिया है स्टीम बरी का, आप जो चाहे नाम दे सकते हैं फ्रेंड्स। उसको ऐड कर देना है हमने यहाँ पर और हाई फ्लेम पे ऐड करना है। उसके बाद हम फ्लेम को midium कर देंगे और midium फ्लेम पर इसको पकाकर रेडी करेंगे।
फ्रेंड्स, midium कर दिया है हमने फ्लेम को और इसको लगभग सात से आठ मिनट के लिए हमने इसी तरीके से पकने के लिए छोड़ देना है कढ़ाई में। और उसके बाद आप देखेंगे इसका कलर भी चेंज होने लगेगा और बहुत ही बढ़िया बनकर तैयार होगी ये रेसिपी। तो आप देख सकते हैं सब्जी बिल्कुल हमारी तैयार है। गैस को ऑफ कर देंगे और इसको हम सर्विंग बाउल में सर्व करते हैं। देखिए फ्रेंड्स, कितनी बढ़िया सब्जी बनके रेडी हुई है मूंग दाल और पालक से। बहुत ही यूनिक रेसिपी है और बहुत ही बढ़िया टेस्टी एंड हेल्दी। तो आप देखिएगा कितनी सॉफ्ट बनी है ये, बहुत ही सॉफ्ट। आप भी ट्राई कीजिए और आपको अगर मेरी रेसिपी पसंद आती है तो मेरी रेसिपी को आप लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, कमेंट करके ज़रूर बताइए आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी है। थोड़ा सा पालक के पत्तों के साथ हम इसको गार्निश करके इस तरीके से तैयार कर लेंगे। और फ्रेंड्स, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें, बेल आइकन को प्रेस करें जिससे कि आपके पास मेरी वीडियोस की सभी नोटिफिकेशन फटाफट आते रहें और सबसे पहले आएँ आप मेरी वीडियोस को देखें। राधे कृष्णा फ्रेंड्स, kirti goel rasoi में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है।